इस टाइम फोर दा क्यूरियस फैक्ट कोश्चिन सेवन वेंडर्स एक कैम्पेन है जो आज से कुछ हजार साल पहले शुरू हुआ था जिसमें साथ ऐसे मोन्यूमेंट्स को सिलेक्ट किया जाता है जिनका आर्किटेक्ट्चर बहुत अमेजिंग होता है इनी सेवन वेंडर्स के रैपलिकास को हमारे इंडिया में भी बनाया गया है और इंट्रस्टिंग बात यह है कि उन रैपलिकास को सिरुफ वेस्ट से बनाया गया है है ना सच में अमेजिंग इन रैपलिकास को जिस जगह बनाया गया है उस जगह का नाम है वेस्ट वंडर्व पार्ग जो पर एक सोल की लेयर बिचा दी जाती है उसके उपर बनाए गए है यह मॉनुमेंट्स इन मॉनुमेंट्स को बनाने के लिए पांच आर्टिस्ट और थ्रीहंडर्ड वेल्डर्स ने काम किया तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से मॉनुमेंट्स को यहां बनाया गया है तो इनकी जो फीचर से उनको हाइलाइट करने के लिए सोडियम के लैंप का यूज किया गया है तो लेफ्ट साइड में आइफिल टावर है जो पैरिस राइट साइड में उसका रैपलिका है जो न्यू डैली में बनाया गया पिरामिड ऑफ गीजा का रैपलिका भी इस पांक म पिरामिड, इनके उपर पहले लाइन een के लेघज होती ही जिन्ने बाद में चोरों द वारा चुरा लिया गया जान तविए प्याराана हो राजमेल, प्रॉपर टाजमें के रैपलिका कि वार्भ सब्सकरति मताइबूं कोच से बनाया गया ताज मेल रैपलिका को इस तरीका बना हुआ है वो है Leaning Tower of Pisa Leaning Tower of Pisa situated है इटली में इसका architecture भी बहुत अमेजिंग है इसकी सबसे ज़ादा हैरान करने वाली बात है कि यह tilted होने के बाद भी अपनी जगे पर बना हुआ है तो इसको भी यहां पर बनाया गया है कुछ इस तरीके से इसके इलावा जिस monument को यहां बनाया गया है वो है Statue of Liberty Statue of Liberty एक woman का statue है जिसने Roman gown को पहना हुआ और ये gift किया था America को France ने और ये statue symbol है America की freedom का जो situated है New York अमेरिका में इसका replica कुछ इस तरीके का बनाया गया है इसके लावा Rome के Colossum को भी यहां बनाया गया जिसका Roman name है Amphitheatrum Flavium तो ये situated है Rome में ये एक बहुत बड़ा ancient stadium है जिसका architecture भी बहुत amazing है काफी सारे bookamp के कारण ये stadium अब खंडर बन चुका है इसका replica भी इस पार्क में बनाया गया है इसके लावा Chris the Redimer statue जिसके लावा इस पार्क में काफी सारी windmills और solar panels लगे हों है जो पूरे पार्क को electricity प्रोवाइड करते हैं